Hello friend, Just exam में आप सबका स्वागत है। आज की हमारी निबंध श्रृंखला में आज का निबंध है झांसी की रानी लक्ष्मीबाई। तो शुरू करते हैं आज का निबंध, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई। भारत की पावन धरती ने ऐसे वीरांगनाओं को जन्म दिया है जो अपने कार्यकलापों से विश्व में सदा के लिए अमर हो चुके हैं। ऐसी वीरांगनाओं में झांसी की रानी रानी लक्ष्मीबाई का नाम अग्रणी है। इस वीरांगना की स्मृति आते ही हृदय गर्व से पुलकित हो उठता है। शरीर की धमनियों में वीरता का खून दौड़ने लगता है। जन्म और शैशव काल। रानी लक्ष्मी का बाई का जन्म 13 नवंबर 1835 को वाराणसी में हुआ था। उनके पिता का नाम मोरोपंत और माता का नाम भागीरथी था। रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का नाम मन्नोरबाई था। उनके हृदय में बाल्यावस्था काल से ही स्वदेश प्रेम और वीरता के अंकुर फूटे। छह वर्षीय अवस्था में माता का स्नेहचल स्नेहांचल उठ गया। तदंतर उनका लालन पालन बाजीराव पेशवा के संरक्षण में हुआ। वे चंपल चचल, चंचल स्वभाव के कारण बाजीराव पेशवा उनको छबीली कहने लगे थे। आप नानाजी पेशवा के साथ व्यूह रचना, तीर चलाना, घुड़सवारी करना व युद्ध करना आदि खेल खेला करती थी। विवाह व गृहस्थ जीवन। जब मन्नोबाई कुछ बड़ी हुई तो उनका विवाह झांसी के राजा गंगाधर राव से कर दिया गया। विवाह के बाद वे झांसी की रानी लक्ष्मीबाई बन गई। कुछ समय बाद लक्ष्मीबाई ने एक पुत्र को जन्म दिया। वह छह मास बाद ही स्वर्ग सिधार गया। इसके कुछ समय बाद राजा गंग गंगाधर राव भी पुत्र के वियोग में चल बसे। लक्ष्मीबाई पर दुखों का पहाड़ टूट गया। झांसी को ब्रिटिश राज्य में मिलाना। ब्रिटिश शासकों ने पति व पुत्र की मृत्यु पर अवसर का लाभ उठाया। शास्त्रीय विधि विधान द्वारा रानी लक्ष्मीबाई ने दस्तक पुत्र आनंद राव को अपना पुत्र घोषित किया था, लेकिन अंग्रेजी सरकार ने उसे राज्य का उत्तराधिकारी न मानकर झांसी को ब्रिटिश सरकार का अंग बना लिया। इससे झांसी की रानी के हृदय में अंग्रेजों के प्रति घृणा तथा विरोध की ज्वाला भड़क उठी। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में योगदान। भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन में मेरठ में से आरंभ हुआ था। तभी एक अंग्रेज सेनापति ने झांसी पर आक्रमण कर दिया। झांसी की रानी ने भी युद्ध का बिगुल बजा दिया। झांसी की रानी ने अंग्रेजों की ईंट का जवाब पत्थर से दिया। उन्होंने कालपी पहुंचकर पेशवा दल की मदद से अंग्रेजों का सामना किया, पर सफलता हाथ नहीं लगी। अंतिम संघर्ष।
झांसी की रानी सहायता के लिए ग्वालियर की ओर बढ़ी। वहाँ पर उन्होंने सैनिक, उनके सैनिकों ने ग्वालियर नरेश जियाजी राव के तोपखाने को अपने अधिकार में ले लिया। अंग्रेज़ों ने वहाँ पर भी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को चैन से बैठने नहीं दिया। घमासान युद्ध हुआ और इस युद्ध में झांसी के सैनिक को सैनिक कट कट कर गिरने लग गए। पराजय को सामने देखकर रानी लक्ष्मीबाई शत्रुओं को चीरती हुई निकल भागी। जिस घोड़े का इस्तेमाल वे कर रही थी, वह युद्ध के लिए नया था, वह नाला पार नहीं कर पाया। तभी अंग्रेज़ सैनिकों ने वहाँ पहुंचकर रानी को घेर लिया और मार डाला। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने अंतिम सांस तक शत्रुओं का मुकाबला किया और लड़ते लड़ते स्वतंत्रता के यज्ञ कुंड में अपनी आहुति दे डा, दे डाली। उपसंहार। स्वतंत्रता की बलि वेदी पर मर मिटने वाली झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के जीवन गाथा हर भारतीय को सदा प्रेरणा देती रहेगी।